तो दोस्तों ये जो एलईडी street light है या डेड कंडीशन में या जल नहीं रहा है, तो दोस्तों इसके दो कारण हो सकता है। दोस्तों पहला कारण हो सकता है कि इसका एलईडी खराब हो और दूसरा कारण हो सकता है कि इसका ड्राइवर खराब हो। तो दोस्तों इसमें खराबी क्या है आप कैसे पता लगा सकते हैं, इसके बारे में आपको बताने वाला हूं और इसके प्रॉब्लम को ठीक करके आपको दिखाने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल mechanical search. तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाक। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस एलईडी street light को ओपन करेंगे, यहाँ से इसका लॉक लगा हो उसे निकाल कर। तो दोस्तों इस तरह से हमने इसे ओपन कर दिया है। आप देख सकते हैं इसमें एक छोटा सा ही सर्किट लगा हुआ है। तो दोस्तों ये इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें पहले सप्लाई देंगे और सप्लाई देकर इसमें क्या करेंगे, इसका वोल्टेज चेक करेंगे। तो हमने यहाँ पर अपने सीरीज बोर्ड में सप्लाई दे दिया। अब आपको दिखाते हैं कि इसमें सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आप देख सकते हैं हम जैसे इसका इनपुट वायर को शॉर्ट कर रहे हैं तो हमारा सीरीज बोर्ड का बल्ब ग्लो कर रहा है, यानी कि इस सर्किट में सप्लाई अभी आ चुका है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका डीसी आउटपुट वोल्ट चेक करेंगे। उसके लिए हम क्या करेंगे, हमें मल्टीमीटर की आवश्यकता होगा और मल्टीमीटर को डीसी रेंज थाउजेंड पर सेट कर देना है आपको इस तरह से। और यहाँ पर इसका जो दो वायर प्लेट में लगा हुआ है वहाँ पर दोनों प्रॉप को रखकर इसका वोल्ट चेक करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें जरा भी इसमें वोल्ट शो नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इसमें वोल्ट अगर नहीं शो रहा है तो इसका अर्थ यह होगा कि इसका जो ड्राइवर है इसमें फॉल्ट होगा। तो आपने देखा कि इसमें कुछ भी वोल्टेज हमें नहीं मिल रहा है। तो हम यहाँ पर दोबारा आपको चेक करके दिखा दें इसमें सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आप देख सकते हैं इसमें सप्लाई आ रहा है, मगर दोस्तों इसका जो वायर डीसी आउटपुट वायर है वहाँ पर हमें कोई भी वोल्टेज नहीं मिल रहा है। तो इससे यही पता चलता है कि इस एलईडी street light का प्रॉब्लम है वो इसका ड्राइवर में है। तो यहाँ पर एक ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ पीछे में आप देख सकते हैं, और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें एक रेजिस्टेंस, एक कैपेसिटर और एक पॉलिस्टर कैपेसिटर लगा हुआ है, यानी कि इसमें कुछ बस दो तीन आइटम ही लगा हुआ है। तो आप देख सकते हैं ये जो कैपेसिटर फूला हुआ आपको दिख रहा होगा और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा हुआ जो कि फ्यूज के तौर पर लगा हुआ रहता है। तो दोस्तों हो सकता है इसका कैपेसिटर खराब हो जो कि फूला हो, और इसके अलावा यह भी हो सकता है कि इसमें जो फ्यूज रेजिस्टेंस है वह ख़राब हो चुका हो, उड़ चुका हो। तो सबसे पहले आपको इसका जो रेजिस्टेंस है उसे आपको चेक कर लेना है, क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस होता है वह फ्यूज़ के तौर पर लगा होता है। तो ये जो रेजिस्टेंस दोस्तों इसमें तो वैल्यू बता रहा है, यानी कि ये जो फ्यूज़ रेजिस्टेंस है वह एकदम ओके है। तो इससे यह पता चलता है कि इसका जो कैपेसिटर फूला हुआ हमें लग रहा है ये वाला, जो कि 250 वोल्ट 10 यूएफ का यहाँ पर लगा हुआ है, यह खराब हो चुका है, जिस कारण से हमारा जो सर्किट ड्राइवर है वह वोल्ट नहीं बना रहा है। तो इस तरह से हमने इस कैपेसिटर को निकाल चुके हैं, ये जो कि आप देख सकते हैं फूला हुआ आपको दिख रहा होगा।
तो अब यहाँ पर हम क्या करें, कोई दूसरा कैपेसिटर यहाँ पर चेंज करेंगे सेम वैल्यू का। तो दोस्तों हम सेम वैल्यू का चेंज करने के लिए हमारे पास 18 वाट का एलईडी ड्राइवर, जिसमें एक सेम वैल्यू का कैपेसिटर यहाँ पर लगा हुआ है, आप देख सकते हैं 250 वोल्ट 10 यूएफ का, और इसका भी वैल्यू आप देख सकते हैं सेम, इसका भी वैल्यू सेम है। तो हम इस कैपेसिटर को यहाँ से रिमूव करेंगे और इस ड्राइवर में लगाएंगे। तो हमने इस कैपेसिटर को निकाल लिया, अब इसमें लगाएंगे। तो यहाँ पर इसमें मार्क नहीं दिया हुआ है प्लस माइनस को, तो आपको कैसे लगाना है इसमें पता नहीं चल पा रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको इनपुट में देखना है। इसका इनपुट में एक ब्रिज रेक्टिफायर यहाँ पर लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो रेक्टिफायर का जो राइट वाला लेग होता है वह हमेशा पॉजिटिव होता है और लेफ्ट वाला जो लेग होता है वह नेगेटिव होता है। तो दोस्तों आपको इस, इसका जो पैरेलल में ही इस कैपेसिटर को लगाना है, यहाँ जो कि पैरेलल में ही लगा हुआ था, तो आपको ये जो माइनस है उसे अंदर की तरफ रखना है और प्लस है उसको इस तरफ रखना है, यानी कि ब्रिज रेक्टिफायर के जो राइट सिरा है उसमें आपको प्लस को रखना है। तो इस तरह से हम यहाँ पर इस कैपेसिटर को यहाँ पर लगा दिए हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम इसको कनेक्शन नहीं करेंगे, पहले इसका वोल्टेज चेक करके देखेंगे कि क्या हमारा सर्किट वोल्टेज बना रहा है या नहीं बना रहा है। तो सबसे पहले हम इसको अपने सीरीज बोर्ड में सप्लाई दे देते हैं। तो हमने यहाँ पर सप्लाई दे दिया है। अब आपको इसमें सप्लाई आ रहा है नहीं उसे दिखाएंगे, तो उससे पहले आपको मल्टीमीटर लेना है और डीसी रेंज थाउजेंड पर सेट कर देना है। तो हमने इसमें सप्लाई दे दिया है, आपको पहले दिखा देते हैं कि इसमें सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसका वायर को शॉर्ट करके तो आप देख सकते हैं हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है, इसमें सप्लाई आ रहा है। अब हम इसका आउटपुट वायर है यहाँ पर चेक करते तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन सौ अड़तीस वोल्ट के आसपास बता रहा है, यानी कि दोस्तों इसका जो वोल्ट है अब आ रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर आप यह सोच रहे होंगे कि इसमें बहुत ज़्यादा डीसी आउटपुट वोल्ट मिल रहा है, तो दोस्तों इसमें जो 102 एलईडी लगा हुआ है एस एम डी एलईडी, वह सारे एलईडी सीरीज में लगा हुआ है, इसलिए इसमें ज़्यादा वोल्टेज की आवश्यकता होता है इस एलईडी प्लेट को चलाने के लिए। तो हम यहाँ पर इसका कनेक्शन कर दिया है, प्लस को प्लस में, माइनस को माइनस में। अब इसमें सप्लाई देंगे दोस्तों और देखेंगे कि हमारा जो एलईडी street light है वह ग्लो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो चलिए हम इसमें सप्लाई देते हैं। तो आप देखें हमारा जो एलईडी street light है वह एकदम ग्लो कर रहा है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर इसका जो प्रॉब्लम था वह सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने एलईडी street light का घर पर ही रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।